Hey guys, welcome back. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप व्हाट्सएप के थ्रू अपनी पेंटिंग्स किस तरीके से सेल कर सकते हैं। अब आप कहोगे कि यार हम तो व्हाट्सएप पे ही सेल करते हैं अपनी पेंटिंग्स, लेकिन अगर आप उस जो इमेज आप शेयर करते हो अपनी पेंटिंग की कस्टमर को, अगर उस इमेज के साथ हम लोग एक पे बटन भी लिंक कर दें तो बहुत ईजी हो जाता है कस्टमर के लिए और क्लाइंट के लिए, जिसे भी आप पेंटिंग शेयर कर रहे हो उसके लिए बहुत ईजी हो जाता है उस पेंटिंग को बाय करना। और उसी के साथ आपको उनका शिपिंग एड्रेस या और कोई डिटेल अगर आपको चाहिए वो भी आपको ईजिली मिल जाती है बिना कोई तामझाम के। तो चलिए without further ado let's move to the point और बात करते हैं कि आप अपनी पेंटिंग्स किस तरीके से सेल कर सकते हैं। Let's go. Okay, सो सबसे पहले आपको इंस्टामोजो की वेबसाइट पर जाना है, इंस्टामोजो डॉट कॉम, और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है कि आपको इंस्टामोजो का अकाउंट कैसे बनाना है, वो आप आई बटन में चेक कर सकते हैं या फिर मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो डैशबोर्ड के ऊपर आपको ये तीन डॉट दिख रही है, इस पर क्लिक करके क्रिएट पेमेंट लिंक पर क्लिक कीजिएगा। अब हमारे पास दो यहाँ पर ऑप्शन है। क्विक लिंक में तो आप सिर्फ अमाउंट डाल के एक लिंक बना सकते हैं। हम लोग यहाँ पर स्मार्ट लिंक बनाने वाले हैं। अब स्मार्ट लिंक आपको कैसे बनाना है, यहाँ पर पर्पस ऑफ पेमेंट दिखा रहा है सबसे पहले, तो यहाँ पर मैं फॉर पेंटिंग लिख देता हूँ क्योंकि हम लोग पेंटिंग के लिए पेमेंट ले रहे हैं यहाँ पे। और उसके बाद फ्लैट प्राइसिंग, और फ्लैट प्राइसिंग में आपको जो भी आप पेंटिंग का प्राइस रखना चाहते हैं वो आप डाल दीजिए। उसके बाद नीचे हमारे पास कुछ और ऑप्शंस हैं। मैं यहाँ पर allow customers to change amount कर देता हूँ और थोड़ा सा मतलब अगर किसी को कम प्राइस करवाना है तो मैं उसके लिए भी एक ऑप्शन यहाँ पर डाल देता हूँ, लेकिन इससे मिनिमम अमाउंट एक्सेप्ट नहीं होगी। और यहाँ पर एक दो ऑप्शंस और हैं कि अगर आप एक्सपायर लिंक और लिमिट पेमेंट की भैया एक सेलेक्टेड अमाउंट ऑफ पेमेंट आप एक्सेप्ट कर सकते हैं, या फिर लिंक एक्सपायर हो जाएगा कि इतनी पेमेंट्स के बाद, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पे करते हैं। अब यहाँ पर चार ऑप्शंस हमारे पास आते हैं। Customize payment link, customize payment page पर हम लोग पहले क्लिक करते हैं और इसमें हम लोग डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हैं और इमेज भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इमेज ऐड कर रहा हूँ और इमेज ऐड करने के बाद नीचे आप चेंज कलर, इसमें चाहे तो आप कलर चेंज कर सकते हैं या फिर इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा। कलेक्ट कस्टमर इन्फॉर्मेशन, और मुझे यहाँ पर शिपिंग एड्रेस कलेक्ट करना है कस्टमर का, इसलिए मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। जीएसटी डिटेल मुझे नहीं चाहिए। और स्मार्ट एक्शन में हम लोग यहाँ पर थैंक यू नोट ऐड कर सकते हैं, जो कि हमने लास्ट वीडियो में भी किया था कि thank you for your purchase. आप चाहें तो कुछ और लिख सकते हैं, जो भी आपको परचेज़ के बाद एक एसएमएस या मेल के थ्रू उनके पास चला जाएगा जब वो पेंटिंग आपसे बाय कर लेंगे। अब यहाँ पर एक दो ऑप्शंस और हैं जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर डन करता हूँ इसको, और फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं हमारा लिंक किस तरीके का बन के रेडी हुआ है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक छोटा सा लिंक बन के रेडी हो गया, योर लिंक इज़ रेडी. तो इसका प्रीव्यू करके मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे उससे पहले एक बार यहाँ पर देख लेते हैं कि send by WhatsApp, send by mail या शो क्यू आर कोड, ये ऑप्शंस हैं जहाँ पर आप इसको एक क्यू आर कोड में भी स्कैन करवा सकते हैं। तो सेम उनके पास इस तरीके का प्रीव्यू लिंक आ जाएगा। जब हम लोग अभी प्रीव्यू में आपको करके दिखाता हूँ किस तरीके का ये व्हाट्सएप पे खुलेगा जब आप किसी को सेंड करेंगे। तो ये सिंपल सा एक टेम्पलेट उनके पास जाएगा इस तरीके का। तो इसमें यहाँ पर पेंटिंग है और ऊपर लिखा है कि पेइंग टू Mohit Artist और फॉर पेंटिंग टोटल अमाउंट लिखी है। पे नाउ पर जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शंस जो कस्टमर है उसके पास इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो वो डिटेल्स यहाँ पर डालता है अपनी फ़ोन नंबर, ईमेल, और उसके बाद जब वो नेक्स्ट करेगा तो उसको शिपिंग एड्रेस वहाँ पर डालना पड़ेगा और उसके बाद फिर पेमेंट। तो बहुत ईजी हो जाता है किसी के लिए भी बाय करना पेंटिंग्स इस तरीके से, और आपके लिए भी बहुत ईजी हो जाता है पेंटिंग्स को सेल करना, क्योंकि आजकल सब व्हाट्सएप यूज़ करते हैं और बहुत ईजीली आप व्हाट्सएप के थ्रू अपनी पेंटिंग्स इस तरीके से सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप अपनी पेंटिंग्स का प्राइस किस तरीके से सेट कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी पेंटिंग। आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।